हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार एफएमसीजी स्टॉक के बारे में, जिससे रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर हाईलाइट होकर आ रहे हैं, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर, जिसे हम यहाँ पर एच यू एल नाम से भी जानते हैं। इस कंपनी में जो हमें हेवीली गिरावट देखने को मिल रही है, उसके पीछे के जो एक्चुअली रीज़न है वो यहाँ पर हम आइडेंटिफाई करेंगे। दोस्तों, आपके पास एक भी शेयर है इस कंपनी का या आप यहाँ पर ख़रीदने के लिए भी इंटरेस्टेड हो तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि देखिए काफ़ी निवेशक अपने पोर्टफोलियो को स्टेबल रखने के लिए लार्ज कैप के स्टॉक खरीदकर अपने पोर्टफोलियो में रखते हैं, तो उनको यहाँ पर ख़रीदने के बाद जो अपडेट आते हैं उन पर कड़ी नज़र रखनी चाहिए। एंड जो हिंदुस्तान यूनिलीवर में अभी फ़िलहाल होते हुए नज़र आ रहा है उससे रिलेटेड भी यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है जिससे आपको यहाँ पर बहुत कुछ कंपनी के बारे में पता चलेगा। जैसे यहाँ पर हम देखें तो इस स्टॉक के अंदर दो से ढाई परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट देखने को मिली है। एंड पिछले पाँच दिनों से आप देखिए जो शेयर 2650 पर चलता था वो अचानक ही पच्चीस सौ रुपये पर आ गया। पर शेयर पर डेढ़ सौ रुपये की गिरावट है, छोटी गिरावट नहीं, डेढ़ सौ रुपये बहुत बड़ी यहाँ पर फिगर है। एंड यहाँ पर आप वैसे भी देखें तो स्टॉक ने काफ़ी अच्छे से रिटर्न यहाँ पर कमा कर दिए भी है। आप ये देख भी सकते हैं कि इसने छः महीने के अंदर जो सोलह प्रतिशत रिटर्न दिया बहुत अच्छा ही है, क्योंकि देखिए ऐसे मार्केट के अंडर लार्ज कैप से सोलह परसेंट भी निकलना बहुत अच्छी बात है। क्योंकि देखिए आप यहाँ पर देखेंगे एक लाख रुपए पर सोलह हज़ार रुपये कमा रहे हैं लोग, ये ऐसा यहाँ पर इनसे आउटपुट निकल रहा है। बड़ी बात है कि कंपनी अच्छी है एंड कंपनी लीडर है अपने बिजनेस सेक्टर में, ये तो बात हम सभी जानते हैं। अभी न्यूज़ पर आएंगे और सबसे बड़ी न्यूज़ यहाँ पर जो हाईलाइट होकर आ रही है उसको पहले देखेंगे। एंड वो गिरावट का रीज़न प्रॉपरली यही है क्या, वो भी मैं आपको बताऊंगा। आप जैसे कि न्यूज़ में देख रहे होंगे कि हिंदुस्तान लीवर के जो डव एंड अदर जो भी यहाँ पर शैम्पू वगैरह उसके ऊपर का यहाँ पर एक्शन देखने को मिला, ऐसा न्यूज़ चल रहे हैं। तो अभी यहाँ पर देखिए एक्चुअली ये न्यूज़ कैसी है आपको बता दूँ। Popular brand brand of dry shampoo including Dove recall by Unilever over the cancer risk. अभी यहाँ पर देखिए ये किसने डिसीजन लिया है, ये यूनिलीवर खुद यहाँ पर कंपनी ने डिसीजन लिया है कि कैंसर का रिस्क है बोलकर जो इनके शैम्पू वगैरह है उसको, उसके अंदर जो कंटेंट है वो ज़्यादा हो गया या यहाँ पर जो भी मैन्युफैक्चरिंग के अंदर कोई डिफ़ॉल्ट हुआ बोलकर उन्होंने रिकॉल किया है। जो प्रोडक्ट और सेल नहीं हुए हैं या सेल होने के लिए भेजे गए थे उनको वापस मंगाया गया।
तो ये एक्शन है, ये इतने ही वर्ड में आप समझ गए होंगे हो क्या रहा है। ऐसा नहीं कि इनका यहाँ पर प्रोडक्ट डायरेक्टली यहाँ पर बेचा गया, कोई लोगों को यहाँ पर इससे प्रॉब्लम वगैरह हुई, ऐसा नहीं है। रिक्स है बोलकर उन्होंने यहाँ पर वापस मंगाया, रिकॉल किया। एंड दोस्तों ऐसी बात नहीं है कि आपको लगता होगा कि हिंदुस्तान लीवर में ऐसा हुआ है। आपको यहाँ पर मैं पीजी कंपनी के बारे में बताऊंगा, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा उनसे रिलेटेड भी। ये देखिए पीजी से रिलेटेड भी यहाँ पर ये न्यूज़ आई थी पहले, बहुत से अलग-अलग कंपनियों में ऐसा होता है। तो आप बोलेंगे सर ये जो गिरावट है तो इसके पीछे एक्चुअली रीज़न कौन सा है? तो दोस्तों रीज़न है देखिए मार्जिन का। मार्जिन आप बोलेंगे कौन से, तो देखिए आपको बता दूं why Hindustan Lever quarter two earning fail to exceed the market today. जो यहाँ पर अभी गिरावट देखने को मिली ना, उसके पीछे रीज़न क्या है, बड़े से बड़े एनालिसिस की भी रिपोर्ट के यहाँ पर डिटेल में पता चलता है कि जो इसके अंदर जो गिरावट है उसके पीछे है देखिए कंपनी के मार्जिन का यहाँ पर कम होना, प्रेशर में रहना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन की वजह से यहाँ पर आप देखेंगे काफ़ी कुछ कंपनियों के यहाँ पर अर्निंग पर इम्पैक्ट हुआ है और वैसा ही हमें हिंदुस्तान लीवर पर भी देखने को मिला। यानी कि कंपनी के अंदर जो न्यूज़ आई है प्रोडक्ट के बारे में, उसको आप थोड़ा अच्छे से देखेंगे तो वो उसके अंदर कोई यहाँ पर इनके प्रोडक्ट बैन नहीं किए गए हैं और ना कोई बड़ी एक्शन हुई है। बैन वगैरह किए गए होते तो 10-5% स्टॉक उसी दिन गिर गया होता जिस दिन अनाउंसमेंट हो गई। इसलिए और आपको अंडर प्रेशर और भी स्टॉक देखने को मिले, इसमें और भी गिरावट आ जाए तो घबराने की ज़रूरत नहीं, आप फटाफट इसमें गिरावट का बेनिफिट ले सकते हैं। जैसे कि हमने नेस्ले के अंदर देखा, वो स्टॉक करेक्ट हुआ, काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हुआ और बाद में से जो हुआ आपने देखा ही है, ज़बरदस्त इम्प्रूवमेंट उसने कर कर दिखाया। हिंदुस्तान लीवर इंडिया की लीडिंग कंपनी है अपने बिजनेस सेक्टर में, पर्सनल केयर, ब्यूटी में, home care, foods and various type के यहाँ पर जो भी चीज़ें हम यूज़ करते हैं डेली लाइफ में वो सब ये बनाती है। ब्यूटी से रिलेटेड भी बहुत कुछ इसके प्रोडक्ट है। कंपनी लार्ज कैप की है, five lakh eighty eight thousand six hundred sixty seven crore का मार्केट कैप है। डिविडेंड यील्ड भी अच्छा है, डिविडेंड का पे आउट बहुत अच्छे से कंपनी करती है। और यहाँ पर हम जैसे इस कंपनी में देखें तो कंपनी का जो डिविडेंड का पे आउट है 96% है, यानी कि जो शेयर का वैल्यू है उस हिसाब से भी परसेंट आप निकाले तो डे फ्री ऑलमोस्ट एक कंपनी, कंपनी का आर ओ सी अच्छा है। आप यहाँ पर इसकी शेयर होल्डिंग भी देखेंगे तो इसमें भी आपको काफ़ी कुछ चीज़ें देखने को मिलेगी। देखिए लार्ज कैप की कंपनियों में खाली आपको यहाँ पर स्लोली यहाँ पर इम्प्रूवमेंट जैसे कि 25, 30, 40% के अंडर यहाँ पर रिटर्न मिलते हुए नजर आते हैं।
एंड इनके बिजनेस में धीरे धीरे इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये बड़े हो चुके हैं। अभी इसके अंदर डिविडेंड खाने को मिलेगा एंड थोड़ा बहुत रिटर्न ऐसा रहता है। आप ये देख भी सकते हैं प्रमोटर 61 है, एफ I S fourteen percent है, डी I S eleven percent है। यहाँ पर आप शेयर होल्डिंग को पूरी तरीके से देख सकते हैं कंपनी के, और यहाँ पर डिटेल्स कंपनी तरफ से प्रेजेंट किए गए हैं। बहुत ही अच्छी कंपनी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप यहाँ पर इसमें कंटिन्यू कर सकते हो। और मैं आपको बता दूं कि अभी थोड़ा रुकिए, आपको यहाँ पर करेक्शन में अच्छे खासे स्टॉक मिले तब आप इसमें एंट्री लेना। और मैं आपको इसके अंदर एंट्री का लेवल बताना चाहूँगा, खास कर कर जब ये स्टॉक एंट्री लेनी कब चाहिए। देखिए इस स्टॉक में मैं तो कहता हूँ कि आपको 2000 के करीब, 2100 के करीब मिले तो आप थोड़ा इंतज़ार करना चाहिए, हमें मौका मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है और आप ज़रूर बेनिफिट भी लेंगे, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। Thank you so much, I hope detail समझ गए आप।